जब से दिपिका पाड़कोन और रितिक रोशन की आक्शन पाट फिल्म फाइटर की अनॉंसमेट हुई है इन दोनों के फैंस इस फिल्म से जोड़ी हर छोटी और बड़ी अपडेट जानने के लिए एक्साइटेड है और जब बॉलिवुड की दुख खुबसूरत और काविल आक्टर्स रितिक और दिपिका पहली बार बिग स्क्रीन पर एक साथ दिखेंगे वो भी एक आक्शन फिल्म है तो फिल्म भी ग्रांट ही होगी और इसी के साथ अब हम आपको इस फिल्म से जोड़ी कुछ बिग अपडेट्स देते हैं दरसल खबरे आ रही हैं कि फाइटर बॉलिवुड की सबसे महेंगी आक्शन फिल्मों में शामिल होगी पिंक फिला की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि फाइटर एक धम्मा किदार आक्शन फिल्म होगी जिसमें कई हैरत अंगेज आक्शन सीन्स ओडियंस को देखने को मिलेंगे सोर्सिस के हवाले से ये भी बताया गया है कि इसे धाईसो करोड के बजट में बनाया जाएगा इतना ही नहीं इसके साथ रिप्टिक के रोल का भी खुलासा हुआ है ख़बर है कि फाइटर में रिप्टिक एक एक एरफोर्स पाइलेट के किदार में दिखेंगी जीहा पिंग फिला की रिपोर्ट के मुथाबक SID is planning to make it on a budget of rupees 250 crore thereby making it one of the costliest and biggest action films to have come out of Bollywood The Hindi film industry has not seen big skill action thriller against the backdrop of Indian Air Force for a while now and that's exactly the space that Ritik and SID are trying to explore Siddharth and Ritik have been planning to make Fighter for a while now in fact it's a subject they were supposed to collaborate on before war it's a big scale a real action thriller with Ritik playing the character of an Air Force pilot for the first time in his career Siddharth has envisioned the story on a massive scale with real fight scenes, chases and a lot more back with a storyline with an undercurrent of nationalism, romance and emotions अब इसी जादा फैंस को क्या चाहिए कि Fighter में उन्हें अक्शन, emotion, romance और patriotism का तरका भी देखने को मिलेगा जिसमें Ritik एक डाशिंग Air Force pilot के लुक में दिखेंगे हालाकि इस फिल्में दिपिका किस किर्दार में दिखेंगी अभी उसका खलासा नहीं हुआ है आपको बता दें कि इस फिल्म का डिरेक्शन कर रहे हैं सिधार दानल जो Ritik के साथ साल 2014 में Bang Bang और 2019 में वार बना चुके हैं ये दोनों ही फिल्में action celebrates थी Bang Bang Hollywood फिल्म Night and Day का remake थी और Ritik के साथ इस फिल्म में Katrina Kev थी Bang Bang ने लगबग 180 करोड का net collection किया था तो वहीं वार में Ritik के साथ टाइगर श्रॉफ पैरलर लीड में थे फिल्म में कई high-octane action scenes थे और इस फिल्म में 300 करोड से ज्यादा का net collection किया था इसलिए इन दोनों फिल्मों के अधार पर माना जा रहा है कि Ritik के साथ तेस्वी बार action film कर रहे सुधार दानम fighter को अब अलग ही scale पर लेके जाएंगे Bollywood की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए subscribe करे हमारे channel Crazy for Bollywood को and yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे channel पे आई कोई भी नई information आप बिल्कुल भी miss ना कर पाएं